तो भाई साहब, जो आज हम क्वेश्चन लाए हैं आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है क्लास टेंथ Biology का ये प्रश्न है और चार नंबर में अक्सर पूछ दिया जाता है क्लास टेंथ Biology और क्लास ट्वेल्थ में भी काम आ सकता है क्योंकि ये टॉपिक वाष्पोत्सर्जन उसमें भी पाया जाता है क्लास ट्वेल्थ Biology में। तो प्रश्न क्या है और कितना इम्पोर्टेंट है आपको यहाँ पर दिख रहा होगा कि प्रश्न पूछा जाता है कि वाष्पोत्सर्जन से आप क्या समझते हैं, इसका महत्व क्या है। वाष्पोत्सर्जन से आप क्या समझते हैं, इसका महत्व क्या है या क्या महत्व है इसका। और या फिर आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि वाष्पोत्सर्जन Transpiration के चार प्रमुख महत्व बताइए। वाष्पोत्सर्जन के चार प्रमुख महत्व बताइए। तो आपको वाष्पोत्सर्जन बताना है कि क्या होता है, प्लस आपको बताना है कि इसके महत्व क्या है, वाष्पोत्सर्जन के महत्व क्या है। तो यही क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वीडियो को एंड तक जरूर देखना। चार नंबर हो सकता है कि पक्के हो जाएं, बहुत बार क्वेश्चन पेपर में ये प्रश्न छप जाता है हमारा क्लास टेंथ और ट्वेल्थ यूपी बोर्ड परीक्षा में। तो चलिए देख लेते हैं कि वाष्पोत्सर्जन होता क्या है और इसका क्या महत्व है। चलिए देख लेते हैं कि वाष्पोत्सर्जन होता क्या है, Transpiration क्या है और इसके क्या महत्व है। तो सबसे पहले आप यहाँ पर पढ़ पा रहे होंगे कि वह क्रिया जिसमें जीवित पौधे अपने वायवीय भागों, यानी कि ऐसे भाग जो उसके वायु में उपस्थित होते हैं, जैसे कि पत्तियां, हरे प्ररोह आदि के द्वारा आंतरिक ऊतक से अतिरिक्त, यानी कि इंटरनल टिश्यू से अतिरिक्त पानी, यानी कि जो आवश्यकता से अधिक वाटर है हमारे पौधों के वायवीय भागों में, उसको वाष्प के रूप में बाहर निकालते हैं। जो पौधे हैं वो क्या करते हैं कि अपने वायवीय भागों जैसे कि पत्तियां, हरे प्ररोह आदि के द्वारा आंतरिक ऊतक का जो आवश्यकता से अधिक पानी होता है उसको वाष्प के रूप में बाहर निकाल दिया जाता है। वाष्पोत्सर्जन पौधों के सभी सभी वायवीय भागों से होता है, परंतु पौधे में पत्तियां वाष्पोत्सर्जन करने वाले महत्वपूर्ण अंग हैं। जो पत्तियां हैं वो सबसे सबसे कॉमन है पौधों में, जहां से पौधों से वाष्पोत्सर्जन होता है। तो वाष्पोत्सर्जन क्या है कि पौधों में वह प्रक्रिया है जिसमें पौधे अपने जीवित भागों, अपने जीवित वायवीय भागों जैसे पत्तियां, हरे प्ररोह आदि से आंतरिक ऊतक इंटरनल टिश्यू में जो अगर उनके पास आवश्यकता से अधिक पानी होगा तो वो वाष्प के रूप में बाहर कर देंगे। यह यह प्रक्रिया क्या कहलाएगी? यह प्रक्रिया कहलाएगी वाष्पोत्सर्जन, Transpiration कहलाती है। तो वाष्पोत्सर्जन पौधों के सभी वायवीय भागों से होता है, लेकिन पत्तियों से मुख्यतः Transpiration या वाष्पोत्सर्जन पौधों में होता है। ये अत्यधिक चौरस होती हैं और पौधे की वायवीय सतह का एक महत्वपूर्ण भाग बनाती हैं। इन पर अधिक संख्या में पर्णरंध्र स्टोमाटा स्टोमेटा दोनों सतहों पर पत्तियों के स्टोमेटा पाए जाते हैं।
स्टोमेटा वो रंध्र हैं जिनसे वाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया होती है। तो पत्तियों की दोनों सतह यानी कि ऊपर की ओर भी और नीचे की ओर भी स्टोमेटा दोनों सतह पर वितरित रहते हैं। स्टोमेटा को हिंदी में कहेंगे पर्णरंध्र। तो ये हमारा है वाष्पोत्सर्जन। आप अच्छे से समझ गए होंगे कि वाष्पोत्सर्जन है क्या। फिर से देख लेते हैं, वह क्रिया जिसमें जीवित पौधे अपने वायवीय भागों जैसे पत्तियां या हरे प्र, हरे प्ररोह आदि से क्या करते हैं कि आंतरिक ऊतक में जो आवश्यकता से अधिक पानी है वो वाष्प के रूप में बाहर निकालते रहते हैं। वाष्पोत्सर्जन कहाँ से होता है? मुख्यतः पत्तियों से होता है। पत्तियों में जो पर्णरंध्र होते हैं स्टोमेटा दोनों सतह पर पाए जाते हैं, वहां से वाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया मुख्यतः होती है। पौधों में वाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया मुख्यतः पर्णरंध्र या स्टोमेटा के थ्रू होती है, जो कि पत्तियों की दोनों सतह पर वितरित रहते हैं। काफी अधिक संख्या में स्टोमेटा पत्तियों की दोनों सतहों पर पाए जाते हैं। चलिए देखते हैं अब वाष्पोत्सर्जन के महत्व। तो अब हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं वाष्पोत्सर्जन का महत्व, कि क्या इंपॉर्टेंस होता है Transpiration या वाष्पोत्सर्जन का। तो वाष्पोत्सर्जन को क्या कहते हैं? आवश्यक बुराई यानी कि नेसेसरी एविल कहते हैं, क्योंकि वाष्पोत्सर्जन के परिणाम स्वरूप पौधों में जल की कमी हो जाती है। अतः विशेष यानी कि शुष्क स्थान जो हैं, शुष्क स्थानों के पौधे तो इसे रोकने के लिए भी अनेक उपाय करते हैं, फिर भी यह पौधे के लिए अत्यंत उपयोगी है। वाष्पोत्सर्जन से क्या होता है कि पौधों में हालांकि पानी की कमी हो जाती है, लेकिन वाष्पोत्सर्जन के कई महत्व भी हैं। अब क्या महत्व है वाष्पोत्सर्जन के, वो यहाँ पर बताए गए हैं। तो सबसे पहला महत्व आप देख पा रहे होंगे कि सबसे पहला महत्व है हमारा, वो है अतिरिक्त जल का निस्तारण, यानी कि जो एक्स्ट्रा वाटर एब्जॉर्ब किया हुआ है हमारे पौधे ने, उसको बाहर कर दिया जाता है। किसके थ्रू? वाष्पोत्सर्जन या Transpiration के थ्रू। तो यहाँ पर क्या लिखा है, पौधे भूमि से लगातार अपने मूल रोमों द्वारा परासरण व अंतःशोषण, ऑस्मोसिस और इम्बी इम्बिबिशन द्वारा जल का अवशोषण करते हैं। शरीर में आवश्यकता की अपेक्षा यह जल कई गुना अधिक होता है। अतः वाष्पोत्सर्जन के द्वारा क्या होता है कि अनावश्यक तथा अतिरिक्त जल, एक्सेस वाटर जो है हमारा, वो पौधे के शरीर के बाहर निकलता रहता है। तो ये भी एक ज़रूरी प्रोसेस है, क्योंकि जो एक्स्ट्रा वाटर है वो शरीर के बाहर, पौधे के शरीर के बाहर जाना चाहिए, जिससे क्या होगा कि सभी जैविक प्रक्रियाएं जो पौधे के अंदर होंगी वो संतुलित रहेंगी।
तो एक्सेस वाटर को वाष्पोत्सर्जन के द्वारा बाहर निकाल दिया जाता है। ये भी एक इसका इम्पोर्टेंस है। हालांकि इससे पौधों में पानी की कमी हो जाती है, लेकिन क्योंकि जल की नियमित और जल की पर्याप्त मात्रा के अतिरिक्त जो जल होता है वो बाहर निकाला जाता है, इससे क्या होता है कि जल की सभी क्रियाएं सही रूप से चलती रहती हैं। अब देखते हैं हम दूसरा जो महत्व है वो है खनिज लवणों की प्राप्ति। ये देखिए कि वाष्पोत्सर्जन तथा जल के अवशोषण में एक घनिष्ठ संबंध होता है। पौधे द्वारा जितना अधिक वाष्पोत्सर्जन होता है उतना ही अधिक भूमि से जल का अवशोषण। अब भाई साहब ऊपर से जब वाष्पोत्सर्जन के द्वारा जल निकल रहा है बाहर, तो तो ये बात क्लियर है एकदम कि नीचे से जड़ों को और अतिरिक्त जल अवशोषण करना पड़ेगा। तो उससे क्या होगा कि जितनी तेज हमारा वाष्पोत्सर्जन होता है उतनी ही जल्दी हमारा हमारे जो पौधे की जड़ें हैं वो जल का अवशोषण करती हैं और जल के साथ खनिज लवणों का भी अवशोषण करती हैं। तो इससे क्या होता है कि जो खनिज लवण और जल जल के साथ जो खनिज लवण जाते हैं वो पौधे में लगातार पहुंचते रहते हैं। अब वाष्पोत्सर्जन के द्वारा पत्तियों से लगातार जल का जल की कमी हो रही है और जड़ों से क्या हो रहा है कि नए खनिज लवण और जल अवशोषित किए जा रहे हैं, जिससे क्या होता है कि जो महत्वपूर्ण खनिज हैं पौधे के लिए उनका अवशोषण लगातार पौधे की जड़ें करती रहती हैं। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंस है कि वाष्पोत्सर्जन अगर नहीं होगा अच्छे से तो फिर अवशोषण जड़ जड़ जड़ों द्वारा जल और खनिज लवणों का अवशोषण भी नहीं हो पाएगा। अतः पौधों के द्वारा जितना अधिक जल का अवशोषण होता है उतने ही अधिक खनिज लवणों का खनिज लवण इसमें घुलकर पौधे के शरीर में पहुंचते रहते हैं। अधिक वाष्पोत्सर्जन से रिक्तिका रस में परासरण दाब बढ़ जाता है। इस प्रकार और अधिक लवण पादप शरीर में प्रवेश कर सकते हैं। तो ये हमारे इंपॉर्टेंस है, जो इम्पोर्टेंट खनिज लवण है, जो मिनरल्स हैं पौधे के लिए आवश्यक, उनका अवशोषण भी बेहद ज़रूरी है। तो इसके लिए क्या चाहिए कि वाष्पोत्सर्जन होता रहे। जब वाष्पोत्सर्जन अच्छे से होगा पत्तियों से, उतनी ही तेज हमारा जल का अवशोषण और खनिज लवणों का अवशोषण जड़ के द्वारा होता रहेगा। और क्या होगा कि पौधे के लिए जो महत्वपूर्ण खनिज लवण हैं, जो मिनरल्स हैं, वो लगातार उसको मिलते रहेंगे। अगला महत्व देखते हैं। अगला महत्व क्या है वाष्पोत्सर्जन का? वाष्पोत्सर्जन कर्षण तथा रसारोहण। तो वाष्पोत्सर्जन या Transpiration के द्वारा सक्शन प्रेशर उत्पन्न होता है, जो रसारोहण यानी कि एसेंट ऑफ सैप के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। रसारोहण जो हमारे भोज्य पदार्थ हैं उनका क्या होता है कि सर्कुलेशन होता है पूरे पौधे में। इसके लिए ज़रूरी है कि वाष्पोत्सर्जन द्वारा जो सक्शन प्रेशर उत्पन्न होता है उसी से क्या होता है कि रसारोहण संभव हो पाता है। इससे क्या होता है कि जल बड़े बड़े वृक्षों में भी उनकी अत्यधिक ऊंचाई तक पहुंच जाता है। तो वाष्पोत्सर्जन क्या होता है कि पौधे के वायवीय भागों से होता है, जैसे पत्तियां और हरे प्ररोह। तो क्या होगा कि वहां से लगातार पानी बाहर जा रहा है वाष्प के रूप में। तो क्या होगा कि जो नीचे का जल है, पौधे के निचले भागों में जो जल है वो ऊपर की ओर जब गति करता है तो उसको हम क्या कहते हैं, रसारोहण कहते हैं। जल में खनिज लवण भी उपस्थित होते हैं, तो खनिज लवण और जल की आवश्यकता पौधे के हर एक भाग को होती है। तो ये सर्कुलेशन अच्छे से जल तथा खनिज लवणों का सर्कुलेशन वाष्पोत्सर्जन के कारण ही सही ढंग से, उचित ढंग से पौधे के सभी भागों में हो पाता है। अगर वाष्पोत्सर्जन नहीं होगा तो सक्शन प्रेशर नहीं उत्पन्न होगा, जिससे क्या होगा कि जल और खनिज लवण पौधे के सभी भागों में नहीं पहुंच पाएंगे। तो ये एक महत्व है वाष्पोत्सर्जन का कि वाष्पोत्सर्जन कर्षण या सक्शन प्रेशर के कारण ही रसारोहण की प्रक्रिया पौधों में संपन्न होती है। नेक्स्ट देखते हैं हम हमारा नेक्स्ट है हमारा ताप नियमन। तो ताप नियमन में क्या होता है कि वाष्पोत्सर्जन के कारण ही पौधे झुलसने से बच जाते हैं, क्योंकि जल की वाष्प बनने के कारण ठंडक पैदा होती है। इस प्रकार गुप्त ऊष्मा के वाष्प में चले जाने के कारण उसका उपयोग पौधा ताप से बचने में करता है। तो ताप नियमन में भी इसका यूज होता है, ताप नियमन में भी इसका महत्व है वाष्पोत्सर्जन या Transpiration का। तो आप हेडिंग भी अगर याद कर लेंगे तो काम चला, काम चल जाएगा। हेडिंग याद कर लीजिएगा और उसमें दो दो तीन तीन लाइनें आप याद करके अच्छे से लिख सकते हैं। अगर आप प्रोसेस पूरा समझ जाएंगे, अगर आपने क्वेश्चन को अच्छे से समझा होगा तो आप वहाँ पर हेडिंग भी अगर आपको याद होंगी तो आप लिख दोगे। फिर देखते हैं जल का समान वितरण। तो जल का समान वितरण क्या है, वाष्पोत्सर्जन के द्वारा पौधे के सभी भागों में पानी का वितरण समान रूप से हो जाता है। अगला है पौधों में शर्करा की सांद्रता, सॉरी फलों में शर्करा की सांद्रता। अधिक वाष्पोत्सर्जन के कारण फलों में शर्करा की सांद्रता बढ़ जाती है, जिससे क्या होता है कि फल अधिक मीठे हो जाते हैं। ये भी एक महत्व है। इसके बाद यांत्रिक ऊतकों व आवरण का निर्माण। अधिक वाष्पोत्सर्जन से पौधों में अधिक यांत्रिक ऊतकों की वृद्धि होती है। अगर वाष्पोत्सर्जन अधिक होगा तो जो पौधे के मैकेनिकल टिश्यूज हैं उनमें क्या होगा कि अधिक वृद्धि होती है, जिसके कारण क्या होगा कि पौधे मजबूत होते हैं। ये ऊतक पौधों की जीवाणुओं, बैक्टीरिया यानी जीवाणु मतलब बैक्टीरिया, कवक यानी फंजाई आदि से रक्षा भी करते हैं, विशेषकर बाहरी भागों पर बने क्यूटिकल या उपचर्म आदि के आवरण से। तो ये क्या है कि ये भी हमारा एक इम्पोर्टेंस है वाष्पोत्सर्जन का कि यांत्रिक ऊतकों और आवरण का निर्माण में भी वाष्पोत्सर्जन हमारा रोल प्ले करता है। तो ये सभी थे हमारे इम्पोर्टेंट महत्व, महत्वपूर्ण महत्व वाष्पोत्सर्जन के, और हमने ये भी सीखा कि वाष्पोत्सर्जन होता क्या है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। Thanks for watching and listening me. अगर वीडियो अच्छी लगे तो शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thanks for watching and listening me and good luck for your future. Thank you and bye bye.